आज की समय में प्रत्वी पर जो सबसे बड़ी चिपकली पाई जाती है वो डाइनसौर काल की चिपकली जितनी बिसाल तो नहीं है लेकिन इनका आकार फिर भी बहुत बड़ा होता है आम तोर पर घरों में जो चिपकली पाई जाती है वो काफी छोटी होती है लेकिन आज मैं आपको दुनिया की सबसे खतरनाक और बड़ी चिपकलियों के बारे में बताऊंगा जो कि इनसानों को भी खा सकती है इस चिपकली का नाम को मोडो ड्रेगन है ये चिपकली आकार में इतनी बड़ी होती है कि अपने आकार से बड़े जानवरों को भी अपना सिकार बना सकती ह और अगर इसकी लंबाई की बात की जाए तो ये 10 फीट तक लंबी होती है साथ ही इनका वज़न 180 किलो तक होता है ये चिपकली इतनी जादा खतरनाक और जहरीली होती है कि जब ये सिकार करती है तो अपने सिकार की मास पेसियों में अपना जहर छोड़ उसे मौत की घाट उतार देती है कुमोडो ड्रेगन नाम की चिपकली इंडोनेसिया के दीप समू पर पाई जाती है इसके नाकून और पंजे इतने मजबूत होते है कि किसी भी जानबर को अपनी पकड़ में लेने के बाद उस जानबर का वहां से बच कर निकलना असंभब हो जाता है कुमोडो ड्रेगन मरे हुए जानबरों का मास खाती है और साथ में ये गाय भैस हिरन बकरी और जंगली सुवर जानबरों को भी खाती है इस चिपकली की खासियत ये है कि ये अपनी बजन के दुगने जानबर को भी अपना सिकार आसानी से बना सकती है कुमोडो ड्रेगन अपने सिकार का पता सुंगने की समता दुआरा लगाती है ये चिपकली इतनी खतरनाक होती है कि बच्चों और बूडों को भी अपना सिकार बना लेती है चिपकली कभी कभी इनसानों की बस्ती में जाकर बूड़े और बीमार लोगों को अपना सिकार बना लेती है इस पिरकार हम कह सकते है कि ये दुनिया की सबसे खतरनाक और जहरीली चिपकली है